अस्सलाम वालेकुम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जैसा कि आपको पता है, आप चैप्टर नंबर टू डिस्कस कर रहे हैं। हम चैप्टर नंबर टू के फर्स्ट आर्टिकल को डिस्कस कर रहे थे। लास्ट लेक्चर में आपने हेड टू टेल रूल के बारे में पढ़ा था, resultant vector, null vector, zero vector, equal vectors क्या हैं, यूनिट वेक्टर क्या हैं, multiplication of a vector with a scalar, ये सब चीज़ें आपने डिस्कस की थी। तो उससे आगे नेक्स्ट पॉइंट के ऊपर चलते हैं। उम्मीद है आपको वो प्रीवियस लेक्चर याद होगा, क्योंकि उसकी मदद से आपने नेक्स्ट टॉपिक सब करने हैं। तो ये साथ साथ आप पढ़ते जाएं, याद करते जाएं तो आपके लिए ईजी रहेगा, आपको समझ भी आती जाएगी और आपको नेक्स्ट लेक्चर में प्रॉब्लम नहीं होगी। कुछ लेक्चर्स ऐसे होते हैं जो प्रीवियस लेक्चर्स के ऊपर डिपेंडेंट करते हैं, डिपेंड करते हैं, तो उस वजह से आपको समझने में भी प्रॉब्लम हो सकती है। तो इसीलिए आप साथ साथ याद करते रहें प्रीवियस लेक्चर को। तो next lecture, at least next lecture लेने से पहले प्रीवियस लेक्चर को गो थ्रू कर लें तो वो आपके लिए आसानी रहेगी। तो आज आपका टॉपिक है rectangular component of a vectors, rectangular component of vector. तो Rectangular Components किसे कहते हैं? तो डायरेक्टली टॉपिक और उसकी मैथमेटिकल प्रोसीजर पे जाने से पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ कि ये जो वर्ड लिखा है Rectangular Components या कंपोनेंट्स ऑफ ए वेक्टर किस क्या है, ये आपको एक्सरसाइज का फर्स्ट शॉर्ट क्वेश्चन में उसमें भी आपसे पूछा गया है कंपोनेंट्स ऑफ वेक्टर्स को डिफाइन करें। तो कंपोनेंट्स ऑफ ए वेक्टर किसे कहते हैं या Rectangular Components किसे कहते हैं? तो ये आपको मैंने थ्री डेफिनेशन इधर मैंने बताई हैं। सबसे पहले ये आपको आनी चाहिए। ये आप नाइन्थ क्लास में चैप्टर नंबर सिक्स में तो पढ़ के आए, लेकिन यहाँ मेंशन नहीं है बुक के ऊपर, लेकिन यहाँ ये लिख लें। सबसे पहली डेफिनेशन है resolution of a vector. Resolution of a vector क्या है? The process of splitting of a vector into its components, यानी एक वेक्टर को तोड़कर उसको उसके कंपोनेंट्स में ब्रेक कर देना, तो ये है प्रोसेस। इस प्रोसेस को कहते हैं resolution of a vector, resolution of a vector. और ये क्या है? ये रिवर्स प्रोसेस क्या है? Addition of the vector. Addition of vector में क्या करते थे आप? एक या एक से दो या दो से ज़्यादा वेक्टर्स को ऐड करके एक रिजल्टेंट वेक्टर गेट कर लेते हैं, बड़ा वेक्टर गेट कर लेते हैं, जिसमें कंबाइंड इफेक्ट होते हैं, तमाम वेक्टर्स का एक मुश्तरका इफेक्ट होता है, कंबाइंड इफेक्ट होता है। लेकिन इधर आप क्या करते हैं, एक वेक्टर को उसके कंपोनेंट्स में ब्रेक डाउन कर देते हैं, तो इस प्रोसेस को कहते हैं रेजोल्यूशन ऑफ ए वेक्टर। और ये एमसीक्यूज भी आता है, इट इज़ अ रिवर्स, उसने ये पूछना है resolution of a vector is a reverse process of, आगे ऑप्शन दिए होंगे, तो वो क्या है? एडिशन ऑफ वेक्टर का रिवर्स प्रोसेस है। ये एमसीक्यूज है आपका।
नेक्स्ट है कंपोनेंट ऑफ ए vector किसे कहते हैं? The effective part of this of a given vector in a specific direction is called component of a vector. कि आपका रेजोल्यूशन ऑफ vector करते हैं और इसके प्रोसेस से जो आपके पास कंपोनेंट्स आते हैं उन कंपोनेंट्स को कहा जाता है आपकी वो components of a vector. The effective part, जो उनके पार्ट्स आते हैं आपके पास उससे, इस प्रोसेस से, रेजोल्यूशन ऑफ the vector से जो आपके पास कंपोनेंट्स आते हैं उन कंपोनेंट्स को कहते हैं आप कंपोनेंट्स ऑफ ए vector को। Effective part of a given vector in a specific direction is called component of a vector. आगे आपके Rectangular Components किसे कहते हैं? The component of a vector which are perpendicular to each other are called rectangular component. Rectangular components. अब मैं एक डायग्राम बनाता हूँ, डायग्राम से फिर आपको ये एक्सप्लेन करता हूँ। ये देखें आप डायग्राम, आपने सबसे पहले फ्रेम लिया जिसे आप कार्टेशियन सिस्टम भी कहते हैं, रेक्टेंगुलर कोऑर्डिनेट सिस्टम भी कहते हैं। आपने वो ली, ये इसमें वाई एक्सिस है आपकी, ये आपकी एक्स एक्सिस है। इसमें आपने एक vector ले लिया, vector ए, ये आपने कंसीडर कर लिया vector ए। अब ये देखें आपने इस ए vector को उसके कंपोनेंट्स में ब्रेक डाउन करना है। तो ये देखें ए को मैं ब्रेक डाउन करने लगा हूं उसके कंपोनेंट्स में। तो ये मैंने ए की हेड से परपेंडिकुलर ड्रॉ किया एक्स के ऊपर भी और वाई के ऊपर भी मैंने करना है परपेंडिकुलर ड्रॉ। उससे क्या होगा, वो आपके पास उसके कंपोनेंट्स आ जाएंगे। तो जो आपने एक्स के ऊपर परपेंडिकुलर ड्रॉ किया वहां से आपके पास आ जाएगा ए एक्स, ये जो लेंथ होगी ये ए एक्स हो जाएगी, उस ए का एक्स कंपोनेंट। और जब आप वाई के ऊपर परपेंडिकुलर ड्रॉ करेंगे तो वहां से आपके पास ए वाई आ जाएगा, और ये लेंथ और ये लेंथ इक्वल है, इसीलिए आप इसको भी ए वाई लिख सकते हैं। अब ये देखें जो आपका एक्स की डायरेक्शन में होगा उसको आप ए एक्स आई लिख देंगे, जो आपका वाई के डायरेक्शन में होगा उसको ए वाई जे लिख दिया जाएगा। अब आपने अगर इस ए vector को vector फॉर्म में शो करना हो तो वो कैसे करेंगे, तो वो लिखा जाएगा A vector is equal to A X of I plus A Y of J. इसका मीनिंग क्या है कि आपने एक vector को उसके कंपोनेंट्स में ब्रेक डाउन कर दिया, ये उसका एक्स कंपोनेंट है, ये बता रहा है कि ये ए की मैग्नीट्यूड है, ए की मैग्नीट्यूड एक्स की डायरेक्शन में, ए एक्स, एक्स की डायरेक्शन में, ये ए वाई, ए की मैग्नीट्यूड वाई की डायरेक्शन में, तो ये आगे उसका लिखा हुआ है ऐसे, तो ये आपने ब्रेक डाउन कर दिया। तो ये चीज़ें आपको शो करवाई हुई हैं इधर।
ये देखिए, ये उसने वर्ड लिखा हुआ था ना, the component of a vector which are perpendicular to each other. तो ये देखें, ये कंपोनेंट और ये कंपोनेंट परपेंडिकुलर नहीं है एक दूसरे के। परपेंडिकुलर उसे कहते हैं जिनमें आपका 90 का एंगल बने, तो इनमें देखें 90 का एंगल बन रहा है। तो यहाँ से फिर ये डेफिनेशन क्लियर होती है, which are perpendicular to each other are called rectangular component. तो ये फिर आपके जो कंपोनेंट्स आ जाएंगे ए एक्स और ए वाई, वो they are mutually perpendicular to each other, ये आप कह सकते हैं। तो ये देखें, ये वही आपने काम किया, consider a vector A represented by O P. तो ये जो आपने वेक्टर लिया था ये ओरिजिन से स्टार्ट हो रहा है और इसकी मैग्नीट्यूड है ओ से पी, और इधर आपने इसको अज्यूम कर लें, ये पॉइंट आपका एम है, इसको अज्यूम कर लें ये आपका एन है, एस है। तो ये देखें, उसने कहा consider a vector A represented by O P making an angle theta. तो थीटा कहाँ बनता है आपका, ये बेसिकली पॉजिटिव एक्स एक्सिस से एंटी क्लॉकवाइज आपने स्टार्ट करना है। तो ये आपका थीटा है बेसिकली, ये थीटा है आपका। Draw the projection of O M, O M ये देखें, O M of a vector O P on X axis, आपने एक परपेंडिकुलर ड्रॉ किया ओ एम के ऊपर ऐसे, और इसी तरह ओ एन वाई एक्सिस के ऊपर, ये देखें ओ से एन, ये आपके पास आ गया वाई एक्सिस। अब ये देखें, ये डायग्राम आपको शो करवाई है जो मैंने इधर बना दी आपको। इससे वेक्टर क्या आ जाएगा, अब vector A can be written as, आप इस तरह लिख सकते हैं उस वेक्टर को। इसमें A X I and A Y J are the rectangular components of A हो जाएंगे आपके। A X and A Y J are the rectangular components of a vector. अब इधर चलते हैं, आप एक्स कंपोनेंट कैसे गेट कर सकते हैं, तो ये आपको इस डायग्राम से ही मैं, अ, एलेबोरेट करता हूँ। ये देखें, आपने सबसे पहले एक ट्राइंगल एज्यूम करनी है। ये देखें O M P, triangle O M P. अब इसके अंदर मैंने एक्स कंपोनेंट अगर गेट करना है उसका, for X component, for X component, ये देखें तो आपने ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो याद होंगी आपको मैथमेटिक्स में, आप ट्रिग्नोमेट्रिक के पोर्शन में जो F S C pre medical pre engineering के स्टूडेंट हैं वो तो ट्रिग्नोमेट्रिक का पूरे 6 चैप्टर्स पढ़ते हैं, तो वहाँ उनको ये याद भी होंगे। तो कॉस का formula curly black hair means base hypotenuse over hypotenuse. तो इसमें देखें आपका याद रखें थीटा के अपोजिट हमेशा आपका परपेंडिकुलर होता है, 90 के अपोजिट आपका हाइपोटेन्यूस होता है। तो ये बेसिकली आपका हाइपोटेन्यूस है, ये परपेंडिकुलर है और ये आपकी बेस है। अब ये देखें बेस क्या आ गई आपकी ओ एम, मैंने आपको बताया थीटा के अपोजिट परपेंडिकुलर, 90 के अपोजिट हाइपोटेन्यूस, जो आपका रिमेनिंग रह जाए पार्ट वो आपकी बेस होती है। तो बेस आ गई ओ एन, हाइपोटेन्यूस आपका ओ पी, अब ये देखिए ओ एन किसके इक्वल है, इसमें आ रहा है आपका ए एक्स, तो इधर आ जाएगा ए एक्स। ओ पी किसके इक्वल है, ए के, तो इधर आ जाएगा ए। तो ए डिवाइड हो रहा है अपोजिट साइड पे जाके मल्टीप्लाई होगा, तो यहाँ से आपके पास आ गया A x equal to A cos of theta. तो ये आपने एक्स कंपोनेंट गेट कर लिया इधर से। अब आप चलते हैं वाई कंपोनेंट के ऊपर। वाई कंपोनेंट कैसे गेट करेंगे वाई कंपोनेंट के लिए? तो वाई कंपोनेंट के लिए याद रखें आपका साइन थीटा होगा। सम पीपल हैव सम का जो है वो एस आ गया, पी का परपेंडिकुलर, ये फार्मूला जैसे आपको याद करवाया गया गए हैं ये फार्मूलाज। अब ये देखिए इस डायग्राम से आपका परपेंडिकुलर क्या है, अगेन आपका एम पी, हाइपोटेन्यूज क्या है ओ पी, इधर आ गया आपका साइन थीटा। अब ये देखें एम पी किसके इक्वल है, ए वाई के, तो यहाँ आ गया आपका ए वाई। ओ पी किसके इक्वल है, ए मैग्नीट्यूड के, और ये साइन थीटा के इक्वल है। अब ये देखिए ए डिवाइड हो रहा है अपोजिट साइड पे जाके मल्टीप्लाई होगा, तो यहाँ से A Y equal to A sine of theta आ जाएगा आपका। ये आपने वाई कंपोनेंट भी गेट कर लिया। तो ये है आपका टॉपिक था how to get rectangular component from a vector. आप एक वेक्टर से उसके Rectangular Component कैसे गेट कर सकते हैं, तो आपने कर ली हैं ए एक्स और ए वाई हासिल कर लिया आपका, यही आपका टारगेट था। अब नेक्स्ट पॉइंट है आपका, ये वाई कंपोनेंट भी आपने गेट कर लिया। अब आ गया determination of a vector from its rectangular component. ये उसका रिवर्स प्रोसेस है। इससे प्रीवियस आपने ये काम किया है कि एक वेक्टर से उसके कंपोनेंट्स लिए हैं, और अब आपने क्या करना है, अब आपने उसके कंपोनेंट से वेक्टर को निकालना है, उसका रिवर्स प्रोसेस करना है। तो if the rectangular components of a vector are given, अब Rectangular Component आपको दे दिए जाएंगे, आपने गेट क्या करना है, आप, आपने वहां से वेक्टर निकालना है। और आपको पता है वेक्टर में दो चीज़ें होती हैं, एक मैग्नीट्यूड होती है और दूसरी डायरेक्शन होती है। तो सबसे पहले आप मैग्नीट्यूड निकालेंगे, सेकंड पॉइंट पे आप डायरेक्शन निकालेंगे। तो चलें चलते हैं मैग्नीट्यूड के ऊपर। तो ये आपको फॉर मैग्नीट्यूड क्या काम किया हुआ है, अगेन आपका ये उसने यूज़ किया है, यही डायग्राम यूज़ करनी है और पाइथागोरस थ्योरम यूज़ करते हुए उसने निकाला है। तो पाइथागोरियन थ्योरम आपको क्या कहते हैं, इधर चलते हैं, ये देखें, इधर से ही आपको एलेबोरेट करता हूँ। According to the Pythagorean theorem आपको कहते हैं हाइपोटेन्यूज का स्क्वायर जो है इक्वल है base square plus perpendicular square.
तो ये हाइपोटेन्यूज क्या है आपका, ये देखें इस डायग्राम के अकॉर्डिंगली आपको मैंने इधर मेंशन कर दी है। ये पोर्शन ओ पी जो है वो आपका हाइपोटेन्यूज है। फिर आपका बेस क्या है, ओ एम, जिसको ए एक्स भी कहते हैं। परपेंडिकुलर क्या है, एम पी, जिसे ए वाई भी कहते हैं। तो ये देखें मैंने O P, O M, M P इस डायग्राम के अकॉर्डिंगली वैल्यूज पुट की हैं इधर। अब इसी तरह ये देखें ओ पी, ओ से लेके पी, ये किसके इक्वल है, ए के, तो मैंने ए पुट कर दिया इधर। एम पी के, ओ एम किसके इक्वल है, ओ एम ए एक्स के इक्वल है, तो ये देखिए मैंने ए एक्स पुट कर दिया इधर, ऊपर स्क्वायर साथ वैसे ही चल रहे हैं। इसी तरह एम पी किसके इक्वल है, एम पी ए वाई के, तो वो मैंने पुट कर दिया। Taking square root on both side, तो फिर आप स्क्वायर रूट लें तो ये जो स्क्वायर है इधर स्क्वायर रूट से कैंसिल हो जाएगा और आपका ये फार्मूला आ गया। तो ये आपने मैग्नीट्यूड गेट कर लिया इधर से। अब आप डायरेक्शन कैसे फाइंड आउट कर सकते हैं, फॉर डायरेक्शन, तो डायरेक्शन के लिए टेन थीटा यूज़ किया गया आपका। टेन थीटा आपको क्या कहते हैं, टेन थीटा आपने जो फॉर्मूले याद किए हैं, some people have curly black hair through proper brushes. Through proper brushes means, ये देखें डायरेक्शन के लिए आपको बताने लगा हूं, tan theta is equal through proper brush, tan theta equal to perpendicular over base. Perpendicular इधर क्या है आपका, एम पी, बेस क्या है आपकी, ओ एम, ये आ गई। एम पी किसके इक्वल है, ए वाई के। ओ एम किसके इक्वल है, ए एक्स के। तो यहां से आ गया आपका tan theta is equal to A Y over A X, जिसको ऐसे भी लिखा जा सकता है tan inverse A Y over A X. तो ये आपका फॉर्मूला आ गया। तो ये आपको डायरेक्शन बता देगा किसकी, वेक्टर की। तो ये आपके सामने लिखे हैं रिलेशन जो आपको मैंने ड्राइव करके, ये फार्मूला कहाँ से आया वो भी डायग्राम से ही पता चला मुझे। मैंने टेन थीटा ही क्यों यूज़ किया, क्योंकि अकॉर्डिंग टू दिस डायग्राम आपको पता है थीटा के अपोजिट, अब थीटा में ये दो कंपोनेंट इन्वॉल्व हो रहे हैं, परपेंडिकुलर और बेस आपकी, इसीलिए आपका टेन थीटा यूज़ किया गया। तो और लास्ट पॉइंट है, लास्ट पॉइंट और लास्ट शॉर्ट क्वेश्चन भी, Position Vector. Position Vector क्या है? Position Vector वो वेक्टर होता है जो आपको किसी भी वेक्टर की पोजीशन बता देता है with respect to some origin point. तो आप अगर मैंने अपनी पोजीशन बतानी हो तो सबसे पहले मैं एक ओरिजिन कंसीडर करूंगा, मे बी अपनी लेफ्ट साइड पे मैं उस कॉर्नर को ले लूँ, या मे बी उस साइड को, राइट साइड को कॉर्नर को ले लूँ, या लेफ्ट साइड के कॉर्नर को ले लूँ। तो ओरिजिन, तो विद रिस्पेक्ट टू ओरिजिन मैं अपनी पोजीशन बता रहा हूँ कि मैं इस पॉइंट के ऊपर इस जगह खड़ा हूँ।
तो मैंने जो पॉइंट बताऊंगा एक्स डिस्टेंस काउंट करके, वाई डिस्टेंस काउंट करके और जेड डिस्टेंस काउंट करके, अगर स्पेस हो तो फिर आपके थ्री कंपोनेंट्स इन्वॉल्व होंगे और अगर प्लेन हो तो आपके टू कंपोनेंट्स इन्वॉल्व होंगे, उसके अकॉर्डिंगली आप पोजीशन उसकी लिख देंगे। तो ये डेफिनेशन है, क्या बता रही है आपको? Position vector describe the location of a point with respect to some origin. ये किसी ओरिजिन के अकॉर्डिंगली आप उसकी लोकेशन बता रहे हों। दूसरी बात, in two dimensional coordinate system, जिसको आपको मैंने बता चुका हूं कि टू डायमेंशनल को टू डी को प्लेन कहते हैं और थ्री डी को स्पेस कहा जाता है। तो अगर आपने टू डी में बताना है प्लेन में, the position of the vector R, the point P A B is described, ऐसे आपने लिखना है R A I plus B J, और अगर आपने स्पेस में लिखना है तो A I plus B J plus C K. इसमें ए को कहा जाता है, ए पॉइंट को एब्सिसा और बी को कहते हैं ऑर्डिनेट। अगर आप पॉइंट की फॉर्म में लिखें ना ऐसे, तो ये देखें पी ए बी, तो ये ए क्या होता है आपका एब्सिसा होता है और बी आपका ऑर्डिनेट होता है। तो ये बातें थी जो आपको याद होनी चाहिए थी, किस तरह आप एक Position Vector को लिख सकते हैं, उसकी नोटेशंस कैसे यूज़ करनी है, कैसे आपने Vectors के सिंबल यूज़ करने हैं, कैसे आपने Rectangular Component गेट करने हैं, एक Vector से उसके कंपोनेंट। आज आपने क्या पढ़ा, एक Vector से उसके कंपोनेंट्स कैसे गेट करने हैं, और सेकंड पार्ट में आपने पढ़ा कि कंपोनेंट्स अगर आपको दिए हों तो वहाँ से Vector कैसे गेट करना है, और थर्ड पॉइंट आपने पढ़ा Position Vector क्या है। तो ये था आज का आपका लेक्चर, लेक्चर, और उम्मीद है आपको पसंद आया होगा। और अगर आपको कोई पॉइंट क्लियर ना हुआ हो तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछें, आपको उसका आंसर दिया जाएगा। आपका माशाल्लाह बहुत अच्छा रिस्पॉन्स आ रहा है, आप क्वेश्चन भी कर रहे हैं और जो आपको समझ नहीं आती वो आप पूछते भी हैं, तो यही आपकी।